पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में भारत को मिली है हार, लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी में जीत के लिए कौन से तीन खिलाड़ी यहाँ पे हो सकते हैं प्लेइंग 11 से बाहर, उसके बारे में करेंगे चर्चा इस वीडियो में। अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। Cricket In India के चैनल पे आप, मैं हूं आपके साथ लक्षित। बता दिया जाए आपको, पहला टी ट्वेंटी मुकाबला जो अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में खेला गया था, वहां हम सभी ने देखा भारतीय क्रिकेट टीम को सात विकेट से वहां पे एक शर्मनाक हार मिली, जहां पे 212 रनों का टोटल भी भारत के गेंदबाजों के लिए छोटा पड़ गया था। वहां हमने देखा तेज गेंदबाजों ने बिल्कुल भी बेहतरीन परफॉर्मेंस नहीं दिया, जहां पे भुवनेश्वर कुमार ने बिल्कुल अच्छा नहीं खेला, साथ ही में हर्षल पटेल ने भी काफी ज्यादा डिसअपॉइंट किया अपनी तेज गेंदबाजी के साथ, जहां पे दोनों ही तेज गेंदबाजों ने चार ओवर में 40-40 रन लीक किए और, और सीनियर गेंदबाजों का इस तरह से महंगा जाना आपको कभी भी जीत दिलवा नहीं पाएगा। दूसरी तरफ से बात कर ली जाए, श्रेयस अय्यर ने भी काफी छोटी पारी खेली, जहां पे 27 गेंदों में 36 रन बनाए। हम जरूर कह रहे हैं 27 गेंदों में 36 रन बनाए, सिर्फ तीन बाउंड्रीज आई थी उसके अंदर। मतलब श्रेयस अय्यर की पारी कहीं ना कहीं वहां पे स्लो भी थी और श्रेयस अय्यर इस समय तीसरे नंबर पे खेल रहे हैं। तीसरा नंबर यानी कि एंकर पोजीशन जिसे विराट कोहली संभालते हैं। वहां से आपको चाहिए होता है कि आप पारी को जरूर स्टेबल करें और बाद में उसी पारी को आगे लेके जाएं। कहीं ना कहीं श्रेयस अय्यर की स्लो बैटिंग और साथ ही में श्रेयस अय्यर बने थे हार का एक सबसे बड़ा कारण, जब उन्होंने वहां पे रैने वैंडर डसन का कैच छोड़ा था, जब वो 30 गेंदों में 29 रन बना के नाबाद थे। उसके बाद अपनी अगली 14 गेंदों में 45 रन बनाते हैं डसन, और डसन ही वहां से कहीं ना कहीं भारतीय क्रिकेट टीम की हार का कारण बने, क्योंकि 14 गेंदों में 45 रन बनाए, उसके बाद 30 में 29 बनाए थे, उससे पहले जब श्रेयस अय्यर ने उनका कैच छोड़ा था। इसके चलते यही तीन खिलाड़ी हैं जो जरूर कटक में होने वाले दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में बाहर जा सकते हैं, जहां पे नाम आता है भुवनेश्वर कुमार का, हर्षल पटेल का और श्रेयस अय्यर का। जबकि श्रेयस अय्यर की जगह यहां मौका दिया जा सकता है दीपक हुड्डा को। दीपक हुड्डा लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए तीसरे नंबर पे बल्लेबाजी की इस पूरे सीजन में, वहां पे बेहतरीन बल्लेबाजी की, हमने कुछ अर्धशतक भी देखे। साथ ही में दीपक हुड्डा अपनी फिरकी के साथ यानी कि स्पिन के साथ भी एक दो ओवर्स निकाल सकते हैं, क्योंकि कटक की पिच जानी जाती है हमेशा से स्पिनर्स को फेवर देने के लिए। उसके बाद बात कर ली जाए डेथ में गेंदबाजी की दिक्कत थी वहां पे हर्षल पटेल के चलते और गति में कहीं ना कहीं कमी थी भुवनेश्वर कुमार के चलते। और आपकी स्क्वाड में जो बाकी दो तेज गेंदबाज बचे हैं वो दोनों ही इसकी चाबी हैं, जहां पे एक नाम आता है अर्शदीप सिंह का। अर्शदीप सिंह का इकोनॉमी रेट डेथ ओवर्स में सबसे बेस्ट गया है सभी तेज गेंदबाजों में इस आईपीएल के सीजन में, जिसके चलते अर्शदीप सिंह को जगह मिली है साउथ अफ्रीका के दौरे में और वहां पे जरूर देखा जा सकता है कि भुवनेश्वर की जगह आ सकते हैं अर्शदीप सिंह और हर्षल पटेल की जगह वहां पे गति ऐड करने के लिए जगह दी जा सकती है उमरान मलिक को। दो नए डेब्यूटेंट्स क्या आएंगे भारतीय क्रिकेट टीम में, संभाल लेंगे जगह वहां पे तेज गेंदबाजों की, कितना बेहतरीन साथ देंगे आवेश खान का उसके ऊपर जरूर रहेंगी हमारी नजरें, जहां पे श्रेयस अय्यर, भुवनेश्वर कुमार, हर्षल पटेल की जगह मौका दिया जा सकता है दीपक हुड्डा, उमरान मलिक और अर्शदीप सिंह को। इसके अलावा अगर आप कोई और चेंज देखते हैं तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिख दीजिए अपनी राय, साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे, जानने के लिए क्रिकेट से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट, वो भी सबसे पहले।